हेलो फ्रेंट्स वेल्कॉम टू लेट्स क्राक एंटीए योजे सेनेट में वर्खा आपका बहुत-बहुत स्वाइट करते होने के शांदार से प्लाटफोर्म पर तो फड़ा फट से क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि जादा से जादा वच्चे हमारे साथ जूड सके एक बार शेयर करेंगे स्टूडेंट्स आजएए फड़ावट से कैसे आप शिव जी शिव कुमार गुड मॉर्निंग आप मुझे देख पा रहे हैं सुन पा रहे हैं शिव कुमार जी गुड मॉर्निंग बिनीट नेहा जी वेलकम जी आगे जी आगे चलिए शेयर कर दीजे ताकि जादा से बच्चे हमारे साथ जुड सकेंन छी कर दीज इस स्टूडेंट जितना हो सकी उतना शेयर कर दीछें चलिए आज यह है तो हम शुरू करते हैं आज हम करने वाला शब्दा करने वाले है सब्दा जो इसक सेमें कर लिया है परिट्च प्रियुत और हम रह जाएगा अर्थपत्ति जिसमें से बहुत ज्यादा कोश्चन आये थे आपके लाज्ट टाइम अनुपलब्धी ठीक है अनुपलब्धी ठीक है तो यह आपका आने वाला है कल दोनों ही अर्थपत्ति और अनुपलब्धी दोनों ही टॉपिक में कवर करा दूंगी आपको और इस तरह हमारी यह 7-8 क्लास में आपका पूरा का पूरा इंडियन लॉजिक का अल्मस्ट खतम हो जाएगा जो आपका फॉलसीस वाला चैप्टर बचे का जो एक तो कुछ भी बचे का छोटा मोटा वो मैं आपको स्पेशल क्लास में कराऊंगी ठीक है तो अगर इसकी प का पसंद आती है तो सब्सक्रिप्षोन ले सकता है प्लस या इकॉनिक में से कोई भी जिसमें 10% आफ आपको इस कोड से लिया जा सकता है तेनि परसेंट और टेलीग्रम चनल का लिंक है एंटियुजिस निट की तियारी कर्वारे अनक एड़मी इंडिया का लाच्वर्श प्लाटफों तो आज हम करने वाले हैं शब्दा 2020 के पीवाई क्यू और देखिए इसमें मैंने 2020 2019 देन आपका 2018 ऐसे पॉलिटिकल साइंस के आपके यह होने वाले हैं होने वाले हैं ठीक है 100 MCQ होने वाले हैं इनको आपने बिल्कुल मिसने करना है थोड़ा सा फास्ट रहेगा और आज जो है साड़े चार बजे क्लास यह शुरू हो जाएगी ठीक है थोड़ी से लंबी क्लास भी हो सकती है कोशिश करेंगे वने नाफ हार में कंप्लीट हो थीचे दिन व्यापती है ठीक है देन एकस्पेक्टेडं सिक्यू ठीक है तो इस तरह इस महीने में पूर आपको करवाने वाली हो और जो आपका प्लस पर कोर्स चल रहा है प्लस पर चल रहा है डेली धाई बजे आज जो है गवर्नेंट पॉलीसी इंडिया देन उसके जो भी उसमें बचा हुआ है कोर्स में वो सब हो जाएगा देन डाउट क्लिरिंग सेशन देन मैगा कुईज तरिक तक चलने वाला अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो लेलो मेरी स्पेशल क्लासेज आपको दिख जाएगी स्टूरिंट अपकमिंग क्लासेज मेरी रि दिरेक्ट कॉल कर सकते हो नेवर मिसा मतलब आपको और नोटिफिकेशन मिलता रहता है नोटस आप पीडिएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हो कहीं पर भी एक लास दे सकते हो एकदम फ्री है हर वैंसे नहीं बैचेस आते हैं प्लस में और इनको भी आप जोइन कर सकते हो ठीक है और अभी जो है ओफर चल रहा है 27 से पहले पहले अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो 12 प्लस टू मंत का यह चल रहा है यह आप ले सकते हो प्लस और आइकॉनिक दो प्लान है प्लस में मिलता है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर लाइफ क्लास पीडिएफ कुईज प्लस के सारे बेनिफिट और परसनल गाइडेंस आपको मिल जाती है इसमें पेपर वन पेपर टू दोनों का एक्सेस वीडियो राउंड लोड करने का ऑप्शन सिस्टेमाटिक में सारी चीज़े स्टडी प्लान स्टडी मटीरियल एक्सवर्ट गाइडेंस सब चीज़े मि और आइकॉनिक का है आपका 2300 का चलिए कोई भी इनपरप्रियेट कंटेंड लगे तो उसकी रिपोर्ट आप करता है बग्सवर्टी यह बताता है चलिए तो हमने यह किया था पक्षय हेतु साध्या मिडल टम माइना टम ठीक है माइना टम मेडल टम मेडल टम टीक है यह क् सब्सक्रों ठीक होगा यह था अपका अयह फिरद यह बना ठीक है कारण को देख लिन जो कंक्लूजर नीकाला है चलिए आज़े यह वर्डस्पर सखे कोई धुन्दला नहीं है सब ओके है शेयर कर दीजे ग्लास को स्टूडेंट शेयर कर दीजे चलिए तो आते हैं शब्दा पे शब्द क्या है न्याया फिलोसिफी में शब्द जो है वो फोर्थ और सबसे लास्ट ठीक है न्याया फिलोसिफी ने वर्ड को भी क्या माना है आपका परमान का सुरोत माना है ठीक है और नयायात फिलोस्फी ने शब्द को फोर्थ और लास्ट वैलिट सूर्स ओफ नॉलिज माना है ठीक है क्योंकि वो चारे चीज़ों को मान रहे है, प्रतक्ष अनुमान, ठीक है, उपुमान और आपका शब्द, इन चारों को ही ये मान रहे है, शब्द का मतलब क्या है, जो एक reliable expert के द्वारा जो है बताई गई हो कोई बात वो आपका शब्दा कहलाएगा ठीक है trustworthy person के द्वारा बोली गई बात जो है वो शब्दा कहलाती है simple ठीक है ऐसे ध्याना करें trustworthy person जो भी बात बोलेगा वो क्या होएगा शब्दा कहलाएगा the reliable of the sources is important reliability of the source is important and legitimate knowledge can only come from the शब्दा of reliable source ठीक है यहाँ पर सिर्फ इतना है कि वेद ज्ञान केवल विश्वशनिय स्रोच से ही आ सकता है जैसे कि मैंने बताया कोई trustworthy person जैसे example के लिए जैसे रिशिमूनी के द्वारा बोले गए कोई शब्द वेदो में लिखे हुए शब्द क्वेदो में जो भी लिखा जाता हो किसके द्वारा लिखा जाता है किसी trustworthy person के द्वारा लिखा गया है तो वह भी आपके क्या हो जारहे है वह भी आपके validzent reliable source of knowledge हो जा रहा है ठीक है तो कोई reliable person जिसे हम लोग को प्रवचन सुनते हैं किसी किसी के ठीक है बहुत सारे तो वो भी आपका जो है क्या हो जाएगा वो भी शब्दा के अंदर ही आ जाएगा ठीक है गुड मॉनिंग जी शेयर कर दीजे class को like कर दीजे देन आता है आपका कु किस आता वाक्य किसको बोलेंगे जो एसा reliable expert के द्वारा बोले गए शब्द जो past और present को बताते हैं ठीक है अतीत और वर्तमान के विशेषग्यों को बताते हैं ठीक है के द्वारा बोले गए हैं अतीत और वर्तमान में वो अपता वाक्य कहे जाएगा ठीक है मतलब जो वर्ड रिलाइबल परसन ने बोले हैं चाहे वो अतीत के हो चाहे वर्तमान के हो वो क्या बोला जाएगा उसको अपता वाक्य बोला जाएगा ठीक है अपता वाक्य बोला जा आपता क्या है आपता हो है जिस जो बोल रहा है जो विक्ति बोल रहा है उसको हम क्या बोलते है आप सच अपता अपता और इसके द्वारा बोली हुई आप तवर्थी बात सबढ़र कहा है फिर जूर कर रहा है यह ट्रॉस्ट वरदी People इसके द्वारा बोली हुई बात आपता वाक्य कहलाएगी ठीक है clear और यह क्या कहलाएगा यह खुद कहलाएगा आपता चलिए अब वाक्य क्या हो गया a sentence is defined as a collection of words ठीक है वाक्य जो sentence हम बोलते हैं वो word क्या हो गया word is defined as the which is potent to convey its meaning शब्द में हम क्या है एक ऐसा जो किसी शक्तिशाली अर्थ को बता पाए ठीक है जो किसी को किसी चीज के अर्थ को बता पाए वो होते है words ठीक है it means gaining proper knowledge is either spoken or written ठीक है कोई भी वाक्य जिससे हमें कोई भी ऐसा शब्द जिससे हमें knowledge प्राप्त हो चाहे वो लिखन हो लिखित हो चाहे वो बोल नेम बोली गई हो ठीक है जैसे कि trustworthy person कोई लिख के भी जो बोलेगा लिख के भी जो बताएगा वो भी आपका शब्द में आएग ठीक है वो भी आपका proper knowledge का ग्यान का सुरोत होगा और अगर वो बोल के बताता है जैसे कि जैसे कि मैंने आपको example दिया था आपको वेदों में जो लिखा हुआ है trustworthy person ने लिखा ठीक है तो वो आपका क्या हो गया और पहले क्या होता था ठीक है यह आपका क्या हो गया यह गुरु कुल में आप देखते हैं कि जो भी जितने भी रिशी मुनी थे वो कैसे सिर्फ बोल के बोल के सिख्षा देते थे वो लिख्वाने वाला लिख कई वाला जो है पढ़ाई नहीं होती थी वाँ पे ठीक है तो बोल के जो सिख्षा दी जाती है वो भी आपका उसके द आपको उचित गया प्राप्त हो सके शब्दा is to be deemed valid when its meaning has been properly and carefully understood शब्दा तभी सही होगा शब्दा तभी valid होगा ठीक है जब उसका proper meaning और निकल पाए और हम उसको clearly understand कर पाए उसको समझ पाए जैसे की अच्छा जैसे की गौतम बुद्ध के द्वारा बोले गए शब्द ठीक है ट्रस्ट वर्दी है एक example दिया हुआ है गौतम बुद्ध जो उनके द्वारा बोले हुए word है वो क्या कहलाएंगे वो आपका ठीक है अब तब आखे जैसे की एक example यहां पर देखी एक और यहां पर लिखा हुआ है कि जैसे प्राचीन काल में वेदों को क्या माना जाता है सबसे authentic सरोत माना जाता है ना वेदों को सबसे authentic सरोत माना जाता है लेकिन कुछ philosophers ने इनको reject किया है जिसको हम heterodox बोलते हैंना orthodox जिन्होंने वेदों को माना है heterodox जो ने वेदों की बातों को नहीं माना है orthodox में आपके यह आ जाएंगे सारे मिमानसा ज़िके घ्यान मिमानसा ये सब चीज़े और आपका heterodox में कौन कौन आ जाएगा ? गोतम बुद्धा आपका ठीक है ? बाधरम जैंदरम ये सब आ जाएगा ठीक है तो इस तरह जो है आपका word ठीक है ज़रूरी नहीं है कि इनके द्वारा बोले हुए word है तो ये इसको वेदों को भी मानेंगे ठीक है वेदों को ये नहीं मान रहे है ठीक है ये भी ध्यान रखना तो ये context-based knowledge को इनों नहीं reject कर दिया था ठीक है heterodox ने तो ये मैंने heterodox और orthodox वाला आपको first class में बदाया अगर आपने वो नहीं देखिये तो वो देख लेना ठीक है this also opened the debate that there can be various source of knowledge, object, validity and reliability depends on the source of as well as context ठीक है जैसे कि हम कई बार क्या है जो हमें टीवी में दिखाया जाता है जो किसी बुक में लिखा है हम उसको सच्च मान लेते हैं क्यों कि वो क्या है हमारा newspaper में जो लिखा है हम उसको सच मान रहें क्योंकि वो हमारा जो है जो है ग्यान का स्रोत है यही तरीका है जिसके दोरा में जो है नहीं नहीं knowledge का पता चल रहा है थीक है, तो हम पत्रिकाओं पर, इंपर, TV पर, आधी पर भरोसा करते हैं, तो आज के समय में जो trustworthy क्या होगा, trustworthy person ना होकर आपका एक, जो है, एक TV चैनल यह फिर कोई बूक, कोई thinker, कोई समाचार चैनल, यह आपका, यह पत्रिका, यह सब आपका यह जो हो जाता यह means of knowledge object of knowledge यह बन जाएंगे ठीक है जी ठाइंक यू जी लाइक एंड शेयर कर दो अब जो है एक दो चीजे अच्छा ठीक है यहाँ पर क्या है सिर्फ combination of word जो है कोई valid knowledge नहीं बताता है ठीक है यहाँ पर अब आपका सही हम एक जो है जो चार चीजे आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है ठीक है वो मैं बताऊंगे आगे उससे पहले थोड़ा सा यह समझ लीजे कि हर कोई word जो है वो एक valid statement नहीं होगा ठीक है वही चीज है कि ऐसा नहीं हो कि किसी ने बोल दिया हो तुकड़े तुकड़े में कोई बात बोल दियो तो वह valid means of knowledge नहीं होगा ठीक है सिर्फ जो है trustworthy person के द्वारा जो आपता है ठीक है एंड उसका reason कि क्यों उसने यह बात बोली उपदेशा जो बोलता है और प्रम्भना टेस्टिमोनी जो उसके गवाही होगी वो सारी चीजे आपकी जो है शब्दा में आ जाएगी ठीक है एक trustworthy person की गवाही उनका उपदेश उनका कुछ भी शब्द जो उन्होंने बोले है लेकिन एक sequence में एक सिर्फ wordो का mail ही नहीं होता है और भी चीजे इसमें होती है जैसे कि मैं सीधे आ जाती हूँ अकांशा पे ठीक है चार चीजे हैं अकांशा योग्यता यह आपका सबसे important यही है सन्निधी इसको समझ लो शब्दा समझ जाओगे तातपरिया ठीक है शौट में अगर बोले अकांशा क्या होगा अच्छा ऐसे नहीं समझ जाएगा रुख जाओ ठीक है चलिए यहाँ पे आजएए अकांशा सन्निधी तातपरिया नोर्स बनाने के बाद भी देखो सिर्फ इनका मतलब समझ लो में आपके लिए यही है अगर आप मतलब समझ जाते हो ना तो आपको सब समझ जाएगा ठीक है जैसे कि अकांशा क्या हो गया टुकडो में कोई वर्ड बोल दिया जैसे कि हाथी हाथ कपड़ा प्रेस अब इनका कोई मतलब नहीं बन रहा इनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा ठीक है जैसे यहाँ पर लिखा है देखो cow, horse, man, elephant ठीक है तो इस words का words तो बोले हुए है लेकिन इसका कोई एक proper sentence नहीं बन रहा है इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है तो यह होता है आपका अकांशा मतलब कोई भी word हो तो वो proper एक sentence हो जिसका कोई अर्थ निकले सारे शब्द आपस में जुड़े हुए हो जैसे कि मैं बोल रहे हूँ एक proper sentence में आपको समझ आ रहा है कोई एक तार्किक वाक्य होना चाहिए एक logical sentence होना चाहिए उसका कोई अर्थ निकलना चाहिए ठीक है तो ये होता है आपका अकांशा ठीक है शब्दा में ये चार चीज़े आपने ध्यान रखनी है अकांशा योग्यता तातपरिया और सन्निधी ठीक है अच्छा इसका sequence पू लगाओ तो आपका क्या है अकांशा योग्यता सन्निधी और तातपरिया गलत दिया हुआ था A B C D आपने लगाना था A Y S T है ठीक है अकांशा योग्यता सन्निधी ठीक है कहीं हो सके तो नोट डाउन कर लो ठीक है तो यह आया था योग्यता का क्या मतलब है इसका तो मतलब आप जानगे अकांशा का अकांशा का मतलब है कि वर्ड जो है वो प्रॉपर संटेंस में है योग्यता का मतलब है कोई भी आप वर्ड बोलते हो ठीक है योग्यता का मतलब है कोई भी आप संटेंस बोल रह चाहिए, contradictory meaning का मतलब है कि जैसे कि यहाँ पर बोला हुआ है कि पोधो को आग से पानी दे दो, क्या पोधो को आग से पानी दिया जा सकता है, नहीं दिया जा सकता, clear सी बात है, पोधो को आग से पानी आप नहीं दे सकते ठीक है, तो पोधो को आग से पानी आप नहीं दे सकते हैं, इसका मतलब क्या हो गया, यह आपका योग्यता का पार्ट है, मतलब word हमेशा कैसा होना चाहिए, कोई ऐसा मतलब ना हो, contradictory नहीं होना चाहिए, कई बार आपको example दे दिया जाता है ठीक है, इस पर question कैसा बनेगा, example दे देगा, कि यह क्या है, सनिधी है, योग्यता है, ताथपरिया है, अकांशा है ठीक है, real life example दे देगा, कि नदी में आग लगा दो contradictory हो गया, नदी में आग दिखाई दे रही है, ऐसा कुछ आ जाएगा, तो आप समझ जाओगे, कि यह योग्यता की बात हो रही है गलत sentence, contradictory sentence जो है, यह बनाया गया है, ठीक है, contradictory हो गया है तो यह आप समझ जाएंगे, योग्यता का मतलब यह होता है, कि sentence हमेशा सही होना चाहिए, contradictory मीनिंग उसका नहीं होना चाहिए अब आता है, सन्नीधी, सन्नीधी का मतलब आप समझ रहें, सन्नीधी का मतलब है, चीजों को तोड़ तोड़ के बताया गया है सन्नीधी, जैसे हमारा सन्नीधी वी चेद होता है, सन्नीधी को इससे थोड़ा-थोड़ा मैच कर सकते हो, हलाग कि उसका यह अलग होता है, मतलब Лetka, यह यह अलग है, जैसे कि हमने बोल दिया कि मैं, 5 मिनिट का मैंने ब्रेक लिया फिर मैंने आप से बोला कि आज फिर पाँच मिन्ट का मैंने ब्रेक लिया फिर मैंने बोला युनिट 10 फिर मैंने पाँच मिन्ट का बोला नहीं गराऊंगी फिर मैंने पाँच मिन्ट का ब्रेक लिया तो ऐसे यह जो हम ब्रेक ब्रेक लेकर ठीक है बाकी बात मैं कल बताऊंगी नहीं के बात मैंने कुछ नहीं बोला उसके बात मैंने बोला कि यह आगे की बात मैं आपको कल बताऊंगी तो ऐसे जो तोड़ तोड़ के बात बताई जाती है न वो आपका किसमें आजेगा सन्निधी में ठीक है सन्नीदी ध्यान से देखो सन्नीदी हो गया अभी चारों को दुबारा से समझा देती हूँ देन आता है तातपर्या तातपरिया का मत्र है कि एक वर्ड के कई बार क्या होता है एक वर्ड का कई बार दो मीनिंग होता है हम कभी-कभी वर्ड के मीनिंग को मिक्स कर देते है जैसे की तातपरिया होगा यहाँ पर ठीक है जैसे की ठीक है यह स्पेलिंग यहाँ पर यह होगी जैसे कि हम क्या करते हैं हम हमेशा जैसे कि हम बोलते हैं सेंधा नमक ले आओ लेकिन सेंधा तो एक गोड़े का नाम भी होता है ठीक है तो हम बोलेंगे किसी को कि सेंधा देना तो गोड़ा लेके आ जाए तो क्या होगा तो हम कहींगे अरे ये तो हमने मांगा नहीं था ये क् सही मीनिंग, सही शब्द जो है वो यूज करना चाहिए और सही आर्थ के अधार पर ही उसको समझना चाहिए ठीक है जैसे कि यहाँ पर कई बार हम डबल मीनिंग निकाल जाते सेंधा नमक जैसे कि अश्वत्हामा के बारे में गलत मतलब निकाल दिया गया था अश्वत्हामा का पता है सबको ठीक है अश्वत्हामा उसको क्या बोला इसके पिता को कि अश्वत्हामा मर गया है ये बता दिया गया उसका पिता क्या हो गया वो थोड़ा सा उदास हो गया मतलब तूट गया ठीक है और वो भागा भागा दुखी मन से देखने गया कि जबक अश्वधामा मर गया है उन्होंने हाती को मार दिया और बोला कि अश्वधामा मर गया है यहां पर उसके पिता ने क्या समझा कि उसका पुत्र को मार दिया गया है ठीक है तो यह वाली चीज तो यहां पर क्या है मीनिंग को double मतब आप समझ रहे एक मीनिंग का जो double मीनिंग था वो यहाँ पर बताया गया और word का कुछ और समझ लिया गया कई बार हम जो है हमें बोला कुछ और जाता है हम उसको misinterpret कर देते हैं हमें सुनाई कुछ और हो जाता है है ना जैसे मैं अच्छी और मच्छी का example देती हूँ जैसे कोई बोल दे कि आप तो आज बहुत मच्छी लग रहे हो ठीक है और आपको क्या सुनाई दिया मच्छी मच्छी क्या होता मच्छी क्यों बोल रहा था यह मुझे ठीक है लेकिन आपने क्या क्या बोला गया था आपको इसमें खास तोर पर वर्ड में ध्यान रखना है ठीक है अब ठीक है यहां पर न शॉट में मैं एक बार फिर से बता देती हूँ शॉट में देखो अकांशा क्या था अकांशा था जो हम वर्ड कैसे बोले ठीक है इसका कोई अर्थ निकलना चाहिए शब्दों का कोई अर्थ निकलना चाहिए ठीक है शब्दों का क्या होना चाहिए कोई अर्थ निकलना चाहिए प्रोपर मीनिंग निकलने चाहिए काउ, मेन, एलिफेंट, हैट ये बोलने से एक प्रोपर मीनिंग नहीं निकलता है योग्यता क्या है? वर्ग का खंडन नहीं किया जाना चाहिए ठीक है? अच्छा कॉंट्राडिक्टरी मीनिंग नहीं निकलना चाहिए खंडन नहीं होगा यहाँ पे अर्थ का contradictory meaning नहीं निकलना चाहिए contradictory का मतलब क्या है मतलब आग से पोधो को पानी दे दो आग से पानी दे दो ठीक है सन्नी धी क्या है मैं आज पानी प्यूंगा ठीक है तातपरिया क्या है double meaning जो बात होती है double meaning बात ठीक है double meaning बात भी तो करते है न हम एक word का गलत meaning निकाल देते हैं बोलना कुछ और चाहरे होते है जैसे कि किसी को बोल दे आज तो बड़ा चमकरी हो लेकिन उस दिन वो सबसे खराब लग रही होते है ठीक है तो क्या आज तो बड़ा चमकरी हो क्या बात है ऐसे बोलता है तो वो टोन में बोला जाता है के अच्छा यह तारीफ नहीं कर रहे हैं यह तो ताना मार रहे है आज तो बड़ा चमकरी हो मतलब बूडी गोडी लाल लगाम वाले भी हो सकता है ठीक है ताने में तो ऐसे भी हो सकता है वर्ड का कुछ और मतलब दाद परिया निकाल के बोला जाए हाँ जी चलिए तो I hope so कि ये समझ आ गया student इतना समझ आया ना इसमें कोई डाउट ठीक है हमेशा वर्ड क्या होगा एक trustworthy person के द्वारा बोला जाएगा जो कहलाएगा आपता उसके द्वारा बोला गया वर्ड कहलाएगा आपता वाक्य और आपने यह sequence याद रखना है अकांशा, योगिता, सनीधी, तातपरिय यह question आया था sequence में लगाने के लिए आया था ठीक है अकांशा, योगिता, सनीधी, तातपरिय और इसका मतलब ध्यान रखना है तातपरे का मतलब double meaning नहीं होना चाहिए ठीक है अच्छा इसमें न दो और चीजे है इसको दो broad classification है एक तो source के अधार पर एक object के अधार पर ये last चीजे है source के अधार पर और object के अधार पर कहां गया अच्छा देन कल आपका अर्थबती के अरवाऊंगी बे ठीक है ये रहा object के अधार पर on the basis of object ठीक है on the basis of source एक है वेदिका scriptural वेदिका देवेदिका टेस्टिमोनी इस प्रेफर्ड और इन इन फैलिबल बिकोज देवेद चात्र spoken by God ठीक है वेदिक जितनी भी चीजें हैं वेदों में जो लिखा है वो क्या है वो वैलेड सोर्स है वैलेड सोर्स आफ नॉलेज है क्यों क्योंकि वो किस ने बोला है गौड ने बोला है बगवान के बोले हुए शब्द है उसमें क्या है बगवान के बोले हुए शब्द है इसलिए जो वैदिका या स्क्रिप्चुल्स में जो भी लिखा होता है वो पर्फेक्ट है और नेच एंड इस वेरी नेचर ठीक है सभाव से परिपून है फिर होता है लौकिक का ठीक है लौकिक सेकुलर स्क्रिप्चल वैदिक लौकिक ठीक है वैदिक लौकिक जिसको हम कहारे स्प्रिच्वल एंड सेकुलर सेकुलर धरम निरपेच बिइंग दा वर्फ यूमन बिइंग वार लायवल तो इरर ठीक है मनुष्य जो होता है कियोंकि तुरुट्टी पूर्ण है हर कोई मनुष्य पूर्ण तो नहीं होता अफकोस इंसान ने तो गलती करेगा तो इंसानों से गलती हो सकती है तो वो non-infallible है ठीक है इसमें इरर हो सकती है उसमें उसमें अचूक नहीं है वो बट लोकिक and secular testimony is not all valid ये सारे चीजे वैद धरम निरपेक्ष गवाही सभी वैद नहीं है ठीक है मतलब कुछ ऐसे चीजे भी है धरम निरपेक्ष जो है ठीक है वो सारे चीजे वैद नहीं है it is the testimony of human being क्योंकि वो human being ने लिखी है और therefore false भी हो सकती है इसलिए लोकी का testimony है ठीक है only that which precedes the trustworthy person is valid जो trustworthy person वो लेगा वो ही valid होगा सभी के द्वारा बोला हुआ क्योंकि वो मनुशे है और वो गलत भी बोल सकता है तो उनके द्वारा बोली हुई बात जो है वो गलत भी हो सकती है ठीक है इसमें ये लिखा है जो धरम निरपेक्ष गवाई होगी वो सारी सत्य नहीं होगी then object के अधार पर बोले अगर तो दो तरह का है वो क्या है द्रिश्टार्थ और अधर्शार्थ यही है परसेपीटेबल ऑबजिक्ट्स द्रिश्टता ठीक है एड अधर्श्था ठीक है यही क्या हो गया परसेपीटेबल ऑबजिक्ट क्या हो गया परत्यक्ष वस्तु है जो हमें आम वेक्तियों संतों ठीक है जिसे फोर्स्ट वन डील जिद परसेपीटेबल ऑबजिक्ट इन विच इनक्लूड ट्रॉस्टवर्दी असर्श्टन ordinary person, saint, scriptures ठीक है for instance we can talk about assertion of a reliable farmer regarding the proper cultivation of crops जैसे की ठीक है द्रिश्टता क्या होगा जो हमारे सामने प्रत्यक्ष है ठीक है जैसे की हमारे जो हमारे trustworthy person ने बोली है जैसे की किसी संत ने बोली है किसी शास्र में लिखी है जो हमारे सामने दिख सकती है जो हम मतलब देख सकते हैं ऐसे ठीक है जैसे की एक example यहां पर दिया हुआ है जैसे की किसान से उसके बारे में पूछे कि भाई खेती कैसे की जाती है तो वो trustworthy person हमारा कौन होगा किसान ही अच्छे से बता सकता है ना तो हो गया परत्यक्षवति दिस्ट था ठीक है जो जिसका एक तरीके से यह हो गया एक teacher से पूछा जाए कि marks किसमें अच्छे आने चाहिए कैसे तरह से अच्छे लाए जा सकते हैं ठीक है या फिर एक scientist से पूछा जाए कि vaccine कौन सी जादा अच्छी है लगवानी ठीक है कितना मातरा में लगनी चाहिए क्या इसका असर है तो वो एक teacher नहीं बता सकता वो एक किसान नहीं बता सकता जिसका जो काम है वो ही बता सकता है ठीक है तो यह हो जाता है आपका perceptible objects जिस भरोसे मंद विक्ति के द्वारा बोली हुई बात ठीक है फिर आता है इन-perceptible object अदर्श था अदर्श थार्थ अदर्श थार्थ रिलेट टु दा implicable object such as acceptable statement of common man sent religion text statement of scientist concerning atoms believes religion text the refer to the object which cannot be seen or verified यह क्या हो जाएगा वो तो था जो आपने देखा हुआ है अब कोई ऐसी वस्तू जैसे कि हम यह forecast करते हैं कि कल जो है वो बारिश होगी कल बारिश होगी ठीक है for example कल बारिश होगी तो यह हमें कौन बता सकता है यह भाई हमें environment वाले फोरकास्ट करने वाले rain यह जो बताएंगे ठीक है environment की बारे में जो बताएंगे वो ही तो बता सकते हैं तो हम ऐसी घटना जो हुई नहीं है उसके बारे में कौन बता सकता है वो उसी से related वाले ठीक है उसमें था कि कोई घटना कैसे होगी यह किसी के बारे में knowledge प्राप्त करनी है तो मतलब कोई घटना पहले घट चुकी उसके बारे में अगर ग्यान प्राप्त करना है तो कोई ऐसा बता सकता है जिसको उसके बारे में बताओ यहां पर वही सेम चीज है लेकिन उसके भविश्य के बारे में लेकिन फ्यूचर के बारे में कैसे बता सकता है यह वला विक्ति जिसने देखा ना हो लेकिन वो एक ट्रस्ट वर्दी है क्योंकि उसको उसके बारे में knowledge है ठीक है सेम वही चीज है चलिए I hope सो कि यहाँ पर समझाया अगर नहीं समझाया तो प ठीक है आर्थि पत्ति और अनुपलब दी कल यह दो और हो जाएंगे बताईए फड़ावट से यहाँ तक समझाया आपको कोई डाउट समझाया में तो आपको यह चार वर्द धिहान रखना स्टूडेंट जो मैंने बताया है ना यह वाले यह चार वर्ड सबसे important यह question बनेगा तो इसमें से बनेगा अकांशा, योग्यता, सनीधी, तातपर्या इसका एक example इसी आधार पर जो है question हाँ बस आज के लिए इतना बहुत है जादा knowledge देने से भी क्या हो जाता है overflow हो जाता है ना facts का चलो तो नहीं समझाए तो पूछ लेना और हम जो है इसमें questions भी करवाऊंगी मैं एक class हो रहा है उसके बाद सारे question करवाऊंगी 2019-2020 के देन expected mcq और मेरी class आपको पसंद आती है तो like, share, subscribe, share जरूर करे, like जरूर करे bs10 मेरा code है ये code जरूर apply करे unacademy के किसी भी subscription में या फिर free plan unlock करने के लिए first time unacademy आप install कर रहे तो ये code जरूर लगाए और ये code जो है सब जगा पर unacademy के किसी भी subscription में आप लगा सकते हो 10% off मिलेगा ही मिलेगा ठीक है और अभी जो है 12 month में 2 month extra मिल रहा है फायदा है और अभी आपके पास 1 month है अभी भी तैयारी खर सकते हो